Stomata का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Stomata जो है वो स्टोमा का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा स्टोमा को हम Stomata कहते हैं। और स्टोमा या Stomata का दो तरीके से इस्तेमाल हम कर सकते हैं। एक तो अगर हम बॉटनी की बात करें, यानी कि पेड़ पौधों से संबंधित अगर हम बात करें या वनस्पति विज्ञान की अगर हम बात करें, तो Stomata जो है वो छिद्र होते हैं जो पेड़ों के पत्तों पर नीचे की तरफ होते हैं, जिनमें से पेड़ एक तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि सांस लेते हैं या हवा लेते हैं या छोड़ते हैं, यानी कि गैसेस के इनलेट और आउटलेट जो होते हैं उनको Stomata कहा जाता है। एक को हम स्टोमा कहते हैं, प्लूरल में हम Stomata कहते हैं। इसके अलावा मेडिसिन की अगर हम बात करें या डॉक्टरों से संबंधित अगर ये टर्म यूज़ होती है तो इसका मतलब होता है कि जब किसी भी ऑर्गन में कोई आर्टिफिशियल छेद किया जाता है, यानी कि कई बार आपने देखा होगा कि किसी व्यक्ति के फेफड़ों में कोई चोट लग जाती है तो बाहर से एक छेद करके एक पाइप लगा दी जाती है जिसमें से खून या जो भी वहाँ पर, आ, पानी जैसा जो बलगम या कोई भी चीज़ है वो उसमें से निकल के बाहर आता रहता है, या कई बार ऐसा जो छेद किसी ऑर्गन के अंदर किया जाता है तो उसको भी Stomata कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि पौधे अपने रंध्रों से सांस लेते हैं तो आप कहेंगे plants breathe through their stomata, plants breathe through their stomata. या अगर आप ये कहना चाहें कि जलीय पौधों में रंध्रों की यानी कि Stomata की आवश्यकता नहीं होती है तो आप कहेंगे stomata are not required in water plants, stomata are not required in water plants.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।